हेलो गाइज विक मैट टूर में आपका स्वागत है मैं हूराकेश और डिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे में गुजरात में जो काम चल रहा है इसके अपडेट के बारे में आज बताऊंगा दोस्तों कि कहां पे क्या काम चल रहा है और देखिए यहाँ पे GSB का एक बेट बन रहा है अबी ग्रेडर से ग्रेडिंग हो रहा है यहाँ पे और मेरे पिछली वीडियो में यहाँ पे सब ग्रेड बन रहा था और इसके उपर GSB डंपिंग होके अभी यहाँ पे GSB का बीड बन रहा है और यहाँ पे दिखिए लेप साइड में DLC लेंग हो चुका है और अभी ग्रेड बैग वहाँ पे बिछा के इसके उपर 7 days तक क्यूरिंग किया जाएगा और यहाँ पे भी DLC लेंग हो चुका है और इसके उपर भी ग्रेड बैग बिछा के इसके उपर भी क्यूरिंग किया जाएगा किया जाएगा जाएगा यहाँ पे दोस्तों फलाइवर बंद रहा है और यहाँ पे अभी आरी वूल का का म स्टार्ट होने वाला है तो अभी यहाँ पे एसके विशन चल रहा है अभी सामने आप देख रहे कि है हम ए झाल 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 यहाँ पिर लेवलिंग पेड के बोटम तक एस्केवेशन किया जाएगा एक साइड में इस्ट्रूमेंट लगा हुआ है लेवल इस्ट्रूमेंट और बार बार देखा जाराय लेवलिंग इस्ट्रूमेंट से कि कितना कटिंग करना है और आप देखरें कि लेबर स्टाप लेके खड़ा है मीचे तो देखिए यहाँ पे आरिवोल पे अभी मिट्टी डंपिंग का काम अभी जारी है और यहाँ पी ग्रेडिंग रोलिंग होने के बाद अभी वाटरिंग हो रहा है आप देखरें टैंकर से कि अड़ी मिट्स देखरें के लिए यहाँ झाल रहा है और अज़ा तो देखरें के जारें कि अड़ा है और बीच में जो डंपिंग हुआ था उसको ग्रेडर से ग्रेडिंग किया जा रहा है और देखिए दोस्तों ग्रेडिंग के टाइम पर लेबर रूट्स को चून के भाहर फैक रहे हैं बुरो रिया में जब एसकेविशन होता है तो वहाँ पर चोटे जो पौधे रहते हैं उसके जड़ एसके एसकेविशन के साथ मिट्टी में आ जाते हैं तो यहाँ पर साइट पर ग्रेडिंग करने के टाइम पर लेबर के द्वारा उसको चून के बाहर फैक दिया जाता है देखिए दोस्तों यहाँ पर पिरावेब का लेवल पहुच चुके हैं और यहाँ पर आप देखरें पिरावेब लगेगा यहाँ पर सूप में पर यहाँ पर दिक्षिए पैनल इरेक्शन हो रहा है यहाँ पर आप और यह एमबेक्मेंट का लेयर है और यहाँ पे FD टिस्टिंग किया जा रहा है FD का फुल फॉर्म है और देखे दोस्तों यह जो दिख रहा है वो जियो सेल है और यह कहाँ पर लगेगा वो मैं आपको दिखाता तो देखे दोस्तों यह साइड स्लॉप प्रोटेक्शन में इस तरह से लगेगा और इसके उपर सॉईल खिलिंग किया जाएगा और इसके बाद इसके उपर गस लगा जाएगा तो चलिए दोस्तों आगे चलते हैं दिखते हैं आगे क्या क्या हो रहा जाएगा रहा और इसके खरेग चलिए एको चलिए दोस्तों आट हो प得 शोस्तों आप हो लगेगा तो झाली दिते हो जाएगा ऌपकों सराइखें तो देखिए यहां पर PQC लेंग हो रहा है दोस्तों और यह नाइट में अभी PQC का काम भी चल रहा है यहां पर एस्केविटर से कंक्रीट को फैलाया जा रहा है डंपिंग होने के बाद एस्केविटर इसको पीवर की और फैलाता रहता है अपिंग है और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि क्यूरिंग कमपाउंड स्प्रे किया जा रहा है प्रेंड्स आई हॉप आपको यह मेरी वीडियो पसंद आई होगी और यदि पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और सेर करना न बोले और जो दोस्तों मेरी चैनल पे नए है वो मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना न बोले ताकि मेरे लेटिस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे वीडियो देखने के लिए धन्यवाद